हेलो स्टुडेंट्स एन ओल दे विवर्स आई एम मुहमद रफात खान एंड यू और वाचिंग माई यूट्यूब चैनल आपके बहुत सबर के बाद आपके बहुत रिक्विस्ट के बाद के सर कहां गायब हो गए हैं आप क्यों अपलोड नहीं कर रहे हैं सिरीहिस का नेक्स लुक्र में डियू के बड़ेंगे तो यह रहा हमारा नेक्स लेक्चर यानिंग करेंगे के भलके रीच वीडियो जो सीरीहिस कर रहे हैं हैंat extensive series तो इससे पहले में अभी तक आप लोगों के साथ 5 प्रूस को भीचयबश्न का चुके हैं तो इस MCQ सीरीज का आज का हमारा लेक्चर नमबर सिक्स यानि के वीडियो नमबर सिक्स ठीक है और वीडियो के टैटल से आपको अंदाजा हो गया होगा कि हम लोग जो है वो क्लास 12 की आप चैप्टर को डिसकस करने जा रहे हैं क्लास 12 का भी one of the most important chapters of class 12 जिसको हम जा रहे हैं आज के वीडियो में that is current electricity तो जनाब आज हम current electricity के जितने भी important most important जो आते हैं या आ सकते हैं जो conceptual होते हैं जो numerical type होते हैं ठीक है तो वो सारे MCQs को कोशिश करेंगे इसके जादा से जादा MCQs को इस chapter के हम लोग discuss करें तो time जाया किये बगार क्यों ना start करते हैं आज की वीडियो आज की वीडियो तो start हो चुकी है मतलब आज क के पहले तीन questions आपको screen पर नजर आ रहे होंगे आप screen पर सरीट करें और मेरे पास mobile है मैं mobile में सरीट कर लेता हूं question एक ही होगा पढ़ते हैं start करते हैं देखिए first question में आज के क्या लिखा हुआ है current of 4.8 amperes is flowing यानि के current की value given है through a conductor the number of electrons per second will be वो कहना चाहरा है कि अगर 4.8 amper current flow कर रहा हो किसी भी conductor में तो आप ये बताएं कि पर second कितने electrons पास होंगे ठीक है तो भई बहुत असान सा question है देखिए एक बाद जान में रखेगा कि आपने अगर number of electrons बताने हो ना तो number of electrons आप बता सकते हैं अगर आप कोई पता हो कि कूलं चार्ज कितना है यानि कि चार्ज की value कितनी है तो चार्ज पता होगा तो number of electrons भी आप बता सकते हैं तो देखें आप यहाँ पर क्या करेंगे current की value और time जो given है पर second यानि कि एक second की बात कर रहा है न ठीक है तो देखें अब यहाँ पर हमें एक बात पता है कि current का जो formula होता है that is charge upon time अगर मैं इसको arrange करूँ charge के लिए तो formula क्या बनेगा current into time आपको current की value given है question के अंदर 4.8 और time given है पर second यानि कि 1 second तो let's multiply these two factors current की value कितनी है 4.8 multiply by time कितना है 1 second तो answer कितना आ जाएगा यानि कि charge हमें कितना मिला कूलम में 4.8 कूलम चार्ज यह हमें कूलम के अंदर ही पता चल गया कि 1 second में कितना charge flow करेगा 1 second में उस conductor में कितना charge flow करेगा 4.8 कूलम अब सुने है electrons की बात करते हैं यह हमार answer नहीं है हमें एक बात पता है कि 1 कूलम चार्ज में कितने electrons होते हैं 6.25 into 10 is to power 18 electrons होते हैं यह बात आप याद रख लें यह हमें पता होने चाहिए as we know that कि 1 कूलम चार्ज कब बनता है कितने electrons से मिलकर बनता है तो जनाब 1 कूलम चार्ज के अंदर इ कितने होंगे इस value को 4.8 से multiply कर देंगे हमारा answer आ जाएगा तो let's multiply so जनाब 4.8 कूलम चार्ज में कितने electrons होंगे तो मैं इस value को multiply कर दूँगा 4.8 से और चोहता यानि कि A और D जो options हैं इसमें 3 का figure आ रहा है यानि कि 3 और A option में power आ रही है 19 और D option में power आ रही है 20 जबके B और C options तो आप हटा दें उसमें 7.68 7.68 आ रहा है वो तो हमारा answer है ही नहीं अब देखें power 18 है मुझे इसको 3 बनाना है तो 3 का मतलब point को एक दवा पीछे ले जाए तो 18 से 19 पावर हो जाएगी तो यह क्या बनीगी 3.2 into 10 is to power 19 electrons और यह हमारा answer है जो के आपको option A में नजर आ रहा होगा यानि कि 4.8 कूलम चार्ज में इतने electrons होते हैं यानि कि उस conductor में एक सेकिंड में कितने electron pass हो रहे होंगे इतने electron pass हो रहे होंगे 3.2 अब देखें पावर आगे 19 पहले 32 था एक दफा पीछे लेकर गए decimal को 18 से 19 हो गया दूसरी बात आप चाहें तो 3.2 है ना इसको round off करके 2 को drop कर दें 3 हमार answer हो जायागा तो 3.2 can be round off to 3 into 10 is to power 19 electrons तो हमारा पहले जो question है पहले question का जो correct option आ रहा है वो कितना आ रहा है 3 into 10 is to power 19 electrons next question की तरफ चल आप देखिएगा when the current I is flowing through a conductor the drift velocity is V drift velocity ना जब आप किसी conductor को potential difference देते हैं तो potential difference की बज़े से वो free electrons जिस velocity के साथ मूव करते हैं उसको हम कहते है drift velocity जब आप किसी भी conductor को potential difference नहीं देते तो जिस velocity के साथ वो electrons move करते हैं free electrons move करते हैं उस velocity को हम कहते है thermal velocity तो दो किसम की velocities होती है एक होती है thermal in the absence of potential difference जब आप conductor को potential difference नहीं देते और एक होती है drift velocity जब आप conductor को connect कर देते हैं किसी source के साथ तो वो सारे एक तरफ move करके जा रहे होते हैं उसको हम कहते हैं drift velocity और drift velocity का जो order होता है एक काम भी करते हैं 2nd MCQ से पहले 3rd को discuss कर लेते हैं तो 3rd में यह लिखावा है कि when the current flows through a conductor then the order of the drift velocity of the electrons will be constant इसको याद रख लिएगा drift velocity की जो value होती है that is 0.01 cm per second इसको याद रखिएगा क्या बोल रहो है 0.01 cm per second अब अगर इस 0.01 को मैं पावर्स में लेकर जाओं तो आपको option number B में नज़र आ रहा होगा 10 power minus 2 cm per second यह order है इसको याद रख लिएगा drift velocity electrons की कितनी होती है 10 power minus 2 cm per second यानि कि 3rd MCQ का option number B correct है अब चलते हैं second की दरफ second में कह रहा है continue करता हूँ second line पर continue कर रहा हूँ if पहले current था I तो drift velocity थी V अब यह बोल रहा है कि if 2I current कहने कि current को double कर दिया 2I current is flowed through the same metal but having double the area of cross section देखो दो चीज़े change कर रहा है current पहले आई था बाद में 2I कर दिया current को double कर दिया और दूसी बात इसने बोला area of cross section को भी double कर दिया गया पहले conductor का area था A बाद में उस conductor के area को double करके A से 2A कर दिया तो दो चीज़े इन्होंने double कर दिया एक current और एक cross section area अब आपसे बुछ रहा है बताओ अब drift velocity क्या होगी तो बताता हूँ मैं आपको कैसे होगी देखें एक चीज़ आप जहार में रखी का इसको रप कर देते हैं screenshot ले लो इस बात का जल्ली से screenshot ले लो और फिर मैं इसको रप कर देता हूँ ठीक है जनाब देखो जो drift velocity होती है किसी भी conductor में फिरी लेक्ट्रॉंस की वो directly proportional होती है current density के जो drift velocity होती है मैं VD लिख रहा हूँ छोटा साना इस directly proportional to current density इसको हम रेपेजन करते हैं J से J का मतलब क्या होता है मैं लिख देता हूँ आगे current density current density J का मतलब होता है current density यानि कि अगर conductor में आप current density को बढ़ाएंगे तो drift velocity भी बढ़ जाती है ठीक है तो VD is directly proportional to J अच्छा अब current density की बात करते हैं आपको एक बात बता है कि current density का मतलब क्या होता है अच्छा mass density होती है तो हम क्या बोलते है mass per unit area अगर charge density होती है तो हम कहते है charge per unit area और अगर current density है तो हम क्या बोलेंगे current per unit area तो जनाब current density का मतलब क्या होगा current per unit area अच्छा वो कह रहा था कि पहले जो है conductor में current flow कर रहा था आए जब cross sectional area था ए पहली condition में इसका मतलब current density उसको मैं represent कर दूँँगा J1 से पहले current density कितनी थी J1 और यह किसके बराबरती I upon A के बाद में उसने क्या किया current density को change किया यानि के second density को मता रहे है current को I से बढ़ा कर उसने क्या कर दिया 2I लिखावा ना question में 2I और cross sectional area को भी उसने क्या कर दिया double लिखावा है question के इंतर double the area of cross section तो ही हो गया 2A अब current को भी double किया और area को डबल किया दोनों को एक साथ double करेंगे जो 2 से 2 cancel हो जायागा आंसर क्या बचेगा सिर्फ current upon area अब आप note करें जो J1 है exactly वही value किसके आ गई J2 की मैं इस बात को ऐसे लिख सकता हूँ ना कि current density number 1 बराबर आ गई किसके current density number 2 के इसका मतलब क्या हो गया कि current को और cross sectional area दोनों को एक साथ बढ़ाने से current density पर कोई फर्क नहीं पड़ता और अगर जब current density पर फर्क नहीं पड़ता तो जिस पर drift velocity depend करती है अगर वही चीज़ चेंज नहीं हुई तो drift velocity भी change नहीं होगी तो इसका मतलब अगर पहले drift velocity थी V तो बाद में भी drift velocity क्या रहेगी V रहेगी क्योंकि current densities बराबर है और ये क्यों बराबर होगी क्योंकि एक साथ current और एक साथ area of cross section को बढ़ाया गिया और same बढ़ाया गिया तो 2 से 2 cancel हो गया तो पता चला कि current density is equal और जब current density change नहीं होई तो drift velocity भी change नहीं होगी तो इसका मतलब इस second वाले question का जो correct option होगा वो होगा C यानि कि पहले भी velocity V थी और बाद में भी velocity V रहेगी ठीक है चलते है next questions की तरफ ये रहे हमारे पास next three questions आपको बोट पे नजर आ रहे होगे मैं भी read कर लेता हूँ आपके साथ देखें, first question में लिखा हूँ है कि when the length and area of cross section both are doubled then it's resistance ये कहना चाहा है कि अगर हम conductor की length और conductor के cross section area को दोनों को double कर दें तो बताओ resistance पर क्या फर्क वालेगा तो जनाब resistance का आपको formula पता होना चाहिए कि resistance का formula होता है is equal to rho L over A this is the formula to calculate what resistance अब ये कहना चाहा है कि वो length को भी double कर रहा है और area of cross section को भी double कर रहा है तो double करने का मतलब क्या हो जाएगा आप 2L कर दें और upon में 2A कर दें double करने का मतलब ये हीने twice कर दिया दोनों के साथ 2 लगा दें तो जनाब 2 से 2 cancel हो जाएगा तो दुबारा से formula क्या बचेगा rho L over A यानि कि twice करने के बावजूद दोनों को अगर double करेंगे एक साथ तो ऐसा करने से resistance के उपर कोई फर्कने पड़ेगा जितनी पहले resistance थी बाद में भी उतनी रहेगा यह R1 थी तो यह R2 है तो दुनों पर कोई फर्कने पड़ेगा तो resistance will remain same तो चेक कर लेते हैं या आपके कौन से option के अंदर आपको नजर आ रहा होगा तो जनाब या आपको नजर आ रहा है option number C में will remain the same option number C is correct length और अगर area of clock section को एक साथ double या एक साथ half या जो भी change लेकर आएं अगर दोनों में एक साथ लेकर आएंगे तो resistance के उपर कोई फर्क नहीं पड़ता है next question रीट करता हूँ next question में क्या लिखा हूँ है the resistance of a wire is 20 ohms मतलब आपको इसने resistance बताई कि एक wire है उसके resistance कितनी है 20 ohms है यह कहना चाहरा है it is so stretched that the length becomes three times मतलब वो जो बाइर है वो जो conductor था उसको खेचा, stretch किया उसको ऐसे stretch किया कि उसकी length तीन गुना बढ़ गई three times बढ़ गई length अब आप से क्या बूच रहा है then the new resistance of the wire will be अब देखें यह बड़ा interesting question है एक बाज है में रखिएगा कि अक्सर इस्टूइंस क्या समझते है कि resistance का length के साथ यह देखें next question है resistance का length के साथ direct relation होता है अब वो समझते हैं कि अगर length को खीचा stretch किया three times length हो गई तो वो समझते हैं कि अगर length three times होगी न तो resistance भी three times बढ़ जाएगी और three times बढ़ने का मतलब क्या हो जाएगा कि आपको पहले से 20 ohms given है न तो आप क्या समझेंगे कि इसका correct option क्या होना चाहिए 20 का three times का निकलेगा two threes are six, 60 यह दो को option number B के अंदर मौजूद है आप क्या समझेंगे 60 answer होगा 60 पे आप टिक कर देंगे ऐसा नहीं है एक बास है में रखिएगा मैं आपको बता दूँ वो ही है कि in case of stretching in case of stretching a wire आज के बाद किसी भी question में अगर वो आपको conductor या wire को खेचने के बाद बढ़ा करने का बोल रहा है मतलब it is so stretched कि वो उसकी length double हो गई या thrice हो गई या quadruple हो गई या six times बढ़ा गई अगर वो stretch करने का बोल रहा है न तो याद रखेगा अगर wire को stretch किया जाएगा तो resistance directly proportion होगी L square के इस relation को याद कर लो हमेशे के लिए याद कर लो आज के बाद किसी भी question के अंदर वो जब भी wire को stretch करके खेचने को बोलेगा stretch करने को बोलेगा कि wire को stretch किया और वो इतना बढ़ गया याद रखेगा resistance का relation length के साथ L square बन जाता है इसको याद कर लो short trick की तोपर याद कर लो ठीक है अब आप note करें वो आप से कह रहा है question के अंदर कि already जो resistance है वो कितनी थी 20 ohms इसको इतना खेचा गया कि उसकी length 3 times हो गई 3 times का मतलब क्या अब आप length की जगा 3 put करेंगे तो 3 L का मतलब 3 का square क्या हो जाएगा 3 3 is a 9 अब आप resistance जो already है उस resistance को 9 से multiply करेंगे ये दो को अब 9 को आपने और वो कितनी given थी आपको 20 तो 20 को जब आप 9 से multiply करेंगे तो answer क्या आजाएगा 180 29 is a 180 ohms तो check कर लेते हैं कि हमारे कौन से option के अदर ये लिखा हुआ है कौन से correct उसमें ये लिखा हुआ है तो चनाब इस second question का जो correct option है वो D है 180 ohms पहले कितनी थी 20 और खीचा wire को 3 times तो 3 का square करेंगे length का स्क्वाइर करेंगे हैं तो 3, 3 जा 9 और 9 को आप 20 से multiply कर देंगे तो 29 जा 180 तो इसका correct option क्या हो जाएगा 180 थर्ड कोशन पढ़ते हैं थर्ड कोशन देखिएगा उसमें क्या लिखा हुआ है कि resistivity of a wire अच्छा of a wire के बाद चार option से एक एक करके पढ़ता हूँ फर्स में लिखा हुआ increases with the length of the wire पहले बात exam में बिठा लें कि जो wire की या किसी भी conductor की resistivity होती है resistivity ना तो conductor की length पर depend करती है और ना ही conductor के cross sectional area पर depend करती है मतलब resistivity length और area of cross section के independent होती है आप length को बढ़ाएं, कम करें resistivity पर कोई फर्क ने पढ़ेगा आप area of cross section को बढ़ाएं या कम करें resistivity के उपर कोई फर्क ने पढ़ेगा यह बात जहन में रखिएगा तो resistivity जब तक change नहीं होगी जब तक आप nature of material या temperature change ना करने हैं तो फिलाल statements पढ़ते है resistivity of a wire increases with length गलत हो गया length को बढ़ाने से या कम करने से resistivity पर कोई फर्क ने पढ़ता b में लिखाव है decreases with the area of cross section यह भी गलत area of cross section को भी change करने से resistivity के उपर कोई फर्क ने पढ़ता c में लिखाव है decreases with length and increases with cross section गुमा फिर आ रहा हैं गलत है तीन options गलत है d में लिखाव है none of the statement is correct यह सही है क्योंकि यह जो तीनों options आपने पढ़े न यह तीनों की तुनों गलत है resistivity, length पर और area of cross section पर depend नहीं करती चलते हैं next question की तरफ तो यह रहे हमारे पास next two questions read करते है first question में जो लिखाव है वो आपको नजर आ रहा होगा कि ohm's law is true अब statements पढ़ते हैं क्या है A में लिखाव है for metallic conductors at low temperatures यह statement correct actually B में लिखाव है बागी भी पढ़ लेते हैं B में लिखाव है for metallic conductors at high temperature नहीं, conductors का अगर आप temperature बढ़ा देते हैं आ फिर वो ohm's law को बे नहीं करते C में लिखाव है for electrolytes आपको पता है electrolytes तो वैसे ही non-ohmic होते हैं यह ohm's law को बे नहीं करते electrolytes हो या diodes हो देखो option number D में भी आपको नज़र आ रहा होगा diodes तो diodes और electrolytes यह दोनों के दोनों non-ohmic होते हैं यह ohm's law को बे नहीं करते तो इसका मतलब इसका correct option हो गया इस first वाले question का वो क्या हो गया A option is correct for metallic conductors at low अचा है यह आपर low temperature का मतलब क्या एक room temperature high temperature का मतलब आप temperature बढ़ा रहे हैं तो high temperatures को पर जाके metallic conductors ohm's law को बे नहीं करते next question next question में लिखा हुआ है कि the example for non-ohmic resistance is मतलब आप इन 4 में से यह बताओ है तो भई इन में non-ohmic एक ही नजर आ रहा है और वो है diode या दरखिएगा इन में copper भी ohmic है ohm's law को बे करता है carbon resistance भी ohmic है ohm's law को follow करता है tungsten wire यह भी metallic यानि के ohm's law को बे करता है यह तीनों बे करते हैं except diode इसका मतलब इसका correct option क्या हो गया c c में diode लिखाव है c यानि के diode is an example for non-ohmic resistance कहलो या conductor कहलो next question की तरफ चलते हैं यह रहे हमारे पास next two questions next two questions में से जो पहला question लिखाव है वो क्या है read करते है first question में लिखाव है on increasing the temperature of a conductor its resistance increases because अब आप reason बताओ reason में a में लिखाव है relaxation time decreases क्या पता बहुत सों को नहीं पता हो कि relaxation time होता क्या है तो वो इस option की तरफ जाएंगे नहीं मैं आपको बता दे तो relaxation time क्या होता है लेकिन b और c option को पढ़ते हैं पहले b में लिखाव है mass of the electron increases electron के mass का conductor के temperature से कोई तालुग नहीं होता ठीक है तो temperature बढ़ाने से mass के उपर कोई फर्क नहीं पढ़ता b option तो गलत हो गया c में लिखाव है electron density increases sorry decreases density भी नहीं बढ़ती ना ही कम होती electrons जितने हैं उतने ही रहते हैं ठीक है इसका मतलब b और c option गलत हो गये अच्छा डी में क्योंकि लिखाव है none of these तो none of these क्या पता हो लेकिन इससे पहले काम ही करते है relaxation time decreases जो लिखाव है ना इसको समझते हैं क्या है देखो एक बाद समझेगा relaxation time क्या होता है relaxation time की छोटी सी मिसाल ले लो या definition में आपको बता दूँ conductor में free electron collision करते हैं अब देखें एक electron आ रहा है वो पहले एक atom से टकराता है collision के बाद जो दूसरी collision वो होगी यानि के पहली collision और उसके फॉरण बाद जो दूसरी collision वो करेगा इन दोनों collisions के दर्म्यान जो time interval आएगा ना इसको कहते है relaxation time यानि कि क्या होता है क्यों कहा इसको relaxation time है मतलब relaxation electrons के बाद relax करने का time आ गिया relax क्यों कह रहे है क्योंकि free electrons conductor में बार बार collide करते हैं तो collide करना को relaxation की बात नहीं होती हाँ collide करने के बाद without collision जो ट्रेविल करते हैं इसको कहते हैं वो relaxing condition में है समझे रहे हैं यह कौन सा आप आप बना सकते हो तो relaxation time की definition क्या बनी it is the time interval between the two consecutive या between the two successive collision एक collision से दूसरी collision के दर्मयान वाला जो time होता है इस time को हम कहते है relaxation time यह बाद समझा गई अब चलते हैं option की तरफ option में लिखावाता है relaxation time decreases पहली बात मेरी सुने हमें एक बात पता है conductor के temperature को बढ़ाने से resistance बढ़ती है और resistance के बढ़ने से collisions भी बढ़ती है ऐसा है ना resistance बढ़ती है तो free electrons की collisions भी बढ़ती है अगर let's let's suppose temperature नहीं बढ़ाया temperature increase नहीं किया तो let's कर रहा था लैड स्ब्सक्राइब दो कोलीजन कर रहा है चार याई कि पहले दो कॉलेजन कर रहा था अब चार कोलीजन खा रहा था अब आप सोझेब कि अगर नहेंबर उबर जायंगी तो उसत एंक ट्रोण का रिलेक्सेशन टाइम बढ़ना चाहिए है कम होना है वो decrease हो जाता है ये सकरीजन है अब बहुत सों को पता ही नहीं था कि सर वाट इस रिलेक्सेशन टाइम तो रिलेक्सेशन टाइम ऐसे आप याद रखेंगे कि रिलेक्सेशन टाइम is the time interval between two successive collisions made by three electrons ठीक है तो बस simple सी बात है temperature बढ़ा होगे resistance बढ़ेगी resistance बढ़ेगी collisions बढ़ेगी collisions बढ़ेगी तो वो successive collisions के बीच में जो time period था ना वो decrease हो जायाएगा तो relaxation time decreases next question देखें next question में लिखाओ है कि in a conductor four coulombs of charge flows for two seconds the value of electric current बहुत असान है electric current find करना है तो electric current के लिए आपने charge को time से divide करना है तो कर लेते हैं से वर्भली charge कितना given है four coulomb time कितना given है two seconds यानि कि four core two से divide कर दो तो answer क्या जाएगा two तो पता है ना आपको formula current का क्या होता है i is equal to charge over time charge कितना given है four coulomb time कितना given है two seconds तो current कितना आ गया two ampere तो जनाब इसका जो correct option है हमारे पास कौन से लिखा हुआ है option में option number c is correct two amperes ठीक है next question की तरफ चलते हैं यह रहे हमारे पास next two questions इसमें first question में लिखा हुआ है specific resistance of a wire is row its volume is three cubic meter volume की value given है and its resistance is three ohms volume और resistance की values आपको बकायदा given है और आप से पूछ रहा है then its length will be length calculate करते हैं तो कर लेते हैं इसमें कौन सी बड़ी भात है देखें सब से बहुत करते हैं volume जो आपको given है three cubic meter इसको convert करते है volume की value कितने given है अचा पहले volume का formula क्या होता है area into length यानि कि आप area of cross section को length से multiply कर दें तो आपको मिल जाएगा volume यह two dimensional यह one dimensional इसका unit meter square और इसका सिफ meter तो square meter multiply by meter क्या बनेगा meter cube यानि कि यह volume का formula है अब आप note करें कि आपको volume की value given है three is equal to area multiply कर रहा है और यहाँ पर आके divide करेगा तो क्या बनेगा three upon a और किसकी value आ गई है यह का में करते है area के लिए formula बनाते है sorry area of cross section के लिए length multiply कर रहा है volume के साथ आके divide करेगा यानि कि three के साथ आके divide करेगा तो यह मिल गया आपको area of cross section का formula formula मिला है याद रखिएगा हमें length calculate करनी है तो अब देखें अब मुझे पता है resistance का formula क्या होता है row length over a ऐसा है अब values put करते हैं जो जो values हमें given है resistance की value कितने given है let me see एक दफा चेक कर लो मैं resistance की value आपको given है 3 ohms ठीक है मैं r की जगह पर put कर देता हूँ 3 is equal to row row है इसको कुछ नहीं करना length length है यह हमें find करनी है divide में area आपने calculate किया हुआ है 3 upon L तो यह आजएगा 3 by L ऐसा है L divide कर रहा है उपड जाके L के साथ multiply करेगा तो L into L L into L क्या बनेगा L square यहां 3 divide कर रहा है 3 के साथ जाके multiply करेगा तो 3 3 is a 9 यह बनेगा 9 row multiply कर रहा है row आके नीचे divide करेगा तो यह बन जाएगा 9 over row is equal to L into L क्या बन चुका है L square बन चुका है last step है जनाब हमारा answer आ चुका है square खतम करने के लिए radical करेंगे तो 9 over row क्यों पर आ जाएगा radical is equal to वहां बच जाएगा सिर्फ L तो 9 का radical perfect निकलता है 3 और row जो है वो radical में रह जाएगा तो 3 over radical row यह हमारा answer आ गया और चेक करें यह कौन से option में लिखावाए option number B में यह option आपको नजर आ रहा होगा इसको note कर लें option number B is correct 3 over radical row यह उस वाइर की लेंथ है ठीक है note कर लिया होगा अचा next question पढ़ते है next question में लिखा हुआ है कि 62.5 62.5 into 10 is to power 18 electrons per second one second की बात कर रहा है time given है one second are flowing through a wire of area of cross section 0.1 meter square यह आपको confuse करने के लिए इसका काम भी नहीं है the value of current will be आपको current calculate करना है तो बस यह आपको जो number of electrons given है और जो time given है इन दोनों से हम current calculate कर सकते हैं यह आपको area of cross section given है यह आपको confuse करने के लिए given है ताकि आप थोड़ा सोचें सोचने पर मजबूर हो जाए student कि यह यह value given है तो इसका भी तो कोई न कोई काम होगा ना आप जैसी सोचने start करेंगे आपका time जाया होगा आपका work जाया होगा इसका मतलब examiner अपने मकसद में कामियाब हो गया तो हमें इसकी जरूवत ही नहीं है तो फिर हमें किसी इसकी जरूवत है तो हमें जरूवत है थोड़ा सा सही सोचने की current का जो formula होता है that is charge over time rate of flow of charge अब आप बोलेगे सर्फ charge given नहीं है हमें number of electrons given है 62.5 into 10 to power 18 electrons तो कर लेते हैं कौन सी बड़ी बात है आपको पता है charge का formula क्या होता है n e over t charge का formula होता है number of electrons multiply by charge of electron तो भई हमें number of electrons given है हमें charge of electron पता है और हमें time given है one second बस अब तो बहुत हसान हो गया तो multiply कर लेते हैं तो भई number of electrons question में कितने given है 62.5 और power कितनी है 18 इसको multiply करेंगे charge electron का कितना होता है constant है भूल मत जाना minus 19 कूलंग और divide कर दो time कितना given है per second यानि कि one second हो गया solve अब जब मैं 62.5 को multiply करूंगा 1.6 से तो answer आएगा actually 100 और 100 के बाद power 18 और minus 19 19 में से 18 जाएंगे 1 बचेगा लेकिन कौन सा negative यह बचेगा 10 power minus 1 अब minus 1 का मतलब क्या है एक 0 खतम कर दो 100 है ना minus 1 का मतलब एक 0 खतम हो जाएगा तो finally आपका current का answer क्या आजाएगा 10 amperes 10 amperes यह हमारा correct option है और यह आपको नज़र आ रहा होगा let's check it कौन से option में option number C में नज़र आ रहा है यानि कि option number C is correct यानि कि 10 amperes current ठीके तो number of electrons भी given हो ना time के साथ तो भी आप current calculate करेगा इसी formula से यानि कि number of electrons को charge of electrons से multiply करके time से divide कर दे रहा तो भी आपको क्या मिल जाएगा current की value मिल जाएगी चलते है next question की तरफ यह रहे हमारे पास next two questions इसमें जो first question है क्या लिखा हुआ है read करता हूँ first question में लिखा हुए कि when there is an electric current through a conducting wire along its length then an electric field must exist आप से पूछना चाहरा है कि अगर आपके पास कोई conductor हो और इसमें अगर current flow कर रहा हो तो उस current carrying conductor की electric field कहां होगी और कैसी होगी तो पहली बात तो आप जैने में ठालें कि किसी भी conductor में जिसमें current flow कर रहा हो उसकी electric field कभी भी outside नहीं exist करती यानि कि outside वाले options गलत हो गए outside the current carrying conductor electric field does not exist ठीक है दो option गलत हो गए और दूसरी बात c और d में लिखावा है तो याद रखिएगा हमेशा parallel होती है पहली बात electric field होती कह है conductor में जब current flow करेगा तो electric field का होगी तो हमेशा inside होगी inside the conductor होगी और हमेशा along होगी parallel to the conductor अगर conductor ऐसे रखावा है x-axis पर तो उसकी field भी कैस होगी along x-axis होगी यह बात धायमें रखिएगा तो इसका जो correct option होगा हो क्या होगा c option is correct inside the wire but parallel to it यह correct option है next question की तरफ जाते है next question में क्या लिखावा है through a semiconductor and electric current is due to the drift of आप यह बताएं के semiconductor में जो current flow करता है ना वो किसकी वज़ा से करता है मतलब charge carriers कौन होते हैं semiconducker की बात कर रहा है लेकर यह यह metals की बात कर रहा है यह बात कर रहा है semiconductor में तो याद रखिएगा semiconductor में जो current flow करता है ना वो 2 की वज़ा से करता है एक होता है free electron और दूसरा होता है holds holds free electrons negatively charged होते हैं और जो holes होते ना वो positively charged consider किये जाते है positively charge का मतलब protons नहीं होता those are holes मैंने ये lecture upload नहीं किया time आयागा तो मैं lecture भी upload करूँगा तो मैं आपको detail में बताऊँगा semiconductor की कहानी होती क्या है लेकिन आप फिलाल याद कर लें कि अगर semiconductor होगा semiconductor में जो current flow करता है वो किसकी वज़ासे करता है free electrons और holes की वज़ासे इसका मतलब इसका जो correct option हो जाएगा वो क्या हो जाएगा B option is correct next questions की तरफ चलते है ये रहे हमारे पास next three questions इसमें सबसे पहले question में जो लिखावा है मैं read करता हूँ इसमें लिखावा है 5 amperes of current is passed through a metallic conductor current की value given है the charge flowing in 1 minute in coulombs will be time आपको given है 1 minute आपने 1 minute में ये बताना है कि अगर 1 minute में 5 amperes current flow कर रहा हो तो charge कितना flow करेगा यानि कि क्यू की value बहुत असान इसको calculate करते है 5 amperes और 1 minute तो देखें भाई हमें पता है कि अगर आपको charge calculate करना हो तो आप सीधा सीधा current को multiply कर दें time के साथ तो अगर मैं current कितना given है 5 amperes इसको multiply कर दूँ time कितना given है 1 minute 1 minute के अंदर कितने seconds होते है 60 1 से multiply नहीं करना गलत हो जाएगा और गलत का मतलब पता है गया है अगर आप 5 को 1 से multiply कर देंगे तो आपको 5 भी नजर आ रहा है option के अदर option A में लिखावा है तो आप समझेंगे शायद 5 option is correct नहीं 1 minute का मतलब you must convert 5 sorry 1 minute into seconds तो 1 minute के अंदर कितनी seconds 60 अब ये 300 answer आ जाएगा यहने कि charge कितना flow करेगा 300 coulomb इसका जो correct option आपको नजर आ रहा है that is option number D option D आपको correct नजर आ रहा है next question की तरफ चलते है next question में लिखावा है wires की बात हो रही है two wires of the same material दो अलग अलग wires है लेकिन उनके material same है material same हुने का मतलब पता है क्या है दोनों की resistivity की value same है यानि कि दोनों की row की value same है आगे चलते है the first wire is twice as long as the second wire यानि कि जो पहला वाला wire है उसकी length दूसरे वाले से double है twice है दूसरी बात क्या बोल रहा है end has twice the diameter of the second यानि कि जो पहला वाला है उसकी length भी double है और साथ साथ उसका जो diameter है वो भी दूसरे वाले से double है diameter भी double है यानि कि उसका cross section area भी जादा है फर्स वाले का as compared to second, पूछ क्या रहा है, the resistance of the first will be, first वाली की resistance आपने बताने हैं, चले इसको solve करते हैं, देखें वई, सबसे पहली बात तो same material उसने खाता, same material का मतलब पता है क्या हो जायागा, दोनों की resistivity की value same है, यानि कि row 1 बराबर हो जायागा, row 2 के, दोनों के material same है, दोनों की resistivity की value same है, अब मैं यहाँ पर भी resistivity का formula put करूँगा, first wire के लिए, और यहाँ पर भी resistivity का formula put करूँगा, second wire के लिए, तो resistivity का formula क्या होता है, R, A, over L, यह resistivity का formula होता है, इधर भी यह put करूँगा, L, लेकिन क्योंकि यह first wire के लिए है, तो इसको मैं कर देता हूँ, R R1, A1, L1 और यह क्योंकि Second Wire के लिए तो R2, A2 और L2 यहाद आज बात के लिए अब आपको given conditions क्या है question के अंदर कि जो first वाले की length है वो second वाले के twice है यानिके double है और जो first वाले का diameter है वो second वाले के diameter के भी twice है यानिके double है diameter की बात करते हैं पहले क्योंकि आप diameter का जिकर है नहीं देखिएगा जो area of cross section होता है यह बराबर होता है पाई आर स्कुएर के गौर से सुनिएगा पाई आर स्कुएर के radius का radius का diameter के साथ direct relation होता है अगर first वाले का diameter double है तो उसका radius भी double होगा क्योंकि diameter बढ़ा होगे तो radius बढ़ता है diameter कम करोगे तो radius कम हो जाएगा simple सी बात है radius का diameter से direct relation होता है diameter double होगा तो radius भी double होगा radius को double करेंगे तो double के उपर लगावा square तो double का square कितना हो जाएगा 4 इसका मतलब जो first वाले का area of cross section है diameter के double होने की वेज़े से वो area दूसरे वाले के 4 times हो जाएगा बात समझीएगा पड़ी important बता रहूं लेंद की बात तो सीदी सीदी है ये कहा रहा है length तो दूसरे वाले के twice है मतलब मैं आप टू एल्टू कर दूँगा लेकिन area के बास सुनिए का जोसने diameter की फॉर्म में कही देखें area का formula है पाय आर इसको है आर का मतलब होता है radius radius का relation diameter के साथ है direct अगर diameter double है तो जनाब radius भी डबल होगा radius double होगा तो double का square करो तो area four times होगा समझ रहे हैं अब four area की जगा पर four put करिएगा चलें अब देखें values put करते हैं r1 same first वाले का area second वाले से कितना हो गया four times हो गया according to this relation तो मैं आपर put करूँगा four a2 four a2 क्योंकि a1 बराबर है four a2 के number अच्छा upon में l1 first वाले wire का जो length है वो second वाले के twice थी तो यहाँ पर आप l1 की जगा क्या put करेंगे two l2 is equal to यह same रहेगा side r2 a2 और upon में l2 यानि कि जो सारी conditions आपको given थी वो first वाले की given थी as compared to second तो आपने सारी values first में put करी length l1 second वाले के twice है यानि कि 2 l2 यह l1 की value given थी diameter के double होने की वज़ज़ से area जो है वो second वाले का four times हो गया according to this relation double का मतलब double का square करेंगे तो four आ जाएगा अब इसको solve करना है solve कैसे करेंगे two one's are two two two's are four l2 से l2 cancel a2 से a2 cancel यहां बचा हो है सिर्फ two के साथ r1 two r1 और यहां पर सिर्फ क्या बचा हो है r2 अब आप से पता है question क्या कर रहा था question तो देखें क्या लिखा हो है question में क्या लिखा हो ह है तो first की resistance का मतलब क्या आपसे r1 पूछ रहा है तो two multiply कर रहा है महां जाके divide करेगा तो r1 का answer क्या जाएगा r2 over two यह हमारा answer है यह हमारा answer है और देखें answer match करते है answer में क्या लिखा हो है हाँ बढ़ी r1 कितना है second वाले resistance का half r1 कितना है first वाले की resistance किसके बराबर आई second वाले resistance की half तो देखें option ढूंटे का लिखा हो है option लिखा हो है b में option number b is correct half of the second first वाले की resistance कितनी होगी half of the second यहनि कि option number b is correct आगे चलते है next question पढ़ते है next question में लिखा हो है an electric wire is connected across a cell of emf e emf की value given है e यहनि के potential difference की value given है e the current i is measured by an m meter of resistance r according to ohms law ohms law की equation क्या होती है v is equal to ir बस यहाँ पर v नहीं है तो यहाँ पर emf given है आपको e तो जहाँ पर v is equal to ir होता है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा e is equal to ir तो इसका मतलब यह जो last question लिखाव है third इस third question का जो correct option हो जाएगा वो क्या हो जाएगा b option number b is correct e is equal to ir चलते हैं next question की तरफ यह रहे हमारे पास next two questions अच्छा इन में first question में क्या लिखाव है read करते हैं फर्स में लिखाव है the resistances of a wire at temperatures T degree Celsius and 0 degree Celsius are related by भाई T degree Celsius यानि कि किसी भी temperature के ओपर जो resistance होती है उसको हम represent करते हैं R T से और जो 0 degree Celsius पर resistance होती है उसको हम represent करते हैं R O से और आपको पता है यह दोनों A की formula में आते हैं और इसका जो correct option नज़र आ रहा है जिसमें equation जो correct है वो कौन सी option number A में correct है R T is equal to R O और bracket में 1 plus alpha delta T delta T होता है एक्चुली आप उसको subtract करते हैं T2 minus T करते हैं या लेकिन आपर T लिखाव है मतलब वही वाली equation है तो इसका first option correct है first वाले question का A option is correct second question में क्या लिखाव है second question में लिखाव है for which of the following the resistance decreases on increasing the temperature अच्छा हमें पता है के metals के साथ क्या आकानी होती है कि जब आप metallic conductors यानि के metals का temperature बढ़ाते हैं तो temperature के बढ़ाने से resistance भी बढ़ती है लेकिन जब आप semiconductors की बात करते हैं ना semiconductor में ये scene उल्टा हो जाता है semiconductor में temperature के बढ़ाने से resistance decrease हो जाती है तो पता है इन चार मेंसे आपको semiconductor A की नजर आ रहा होगा और वो है germanium तो इसका जो correct option है वो क्या है C germanium एक ऐसा है इन चार में जिसके temperature के बढ़ाने से resistance decrease हो जाती है तो इसका मतलब इस second वाले question का जो correct option है वो क्या है C germanium next question की तरफ चलता है ये रहे हमापास next two questions इन मेंसे जो पहला question लिखा हुआ है इसमें क्या लिखा हुआ है for a metallic wire the ratio V over I V potential difference और I का मतलब current is, इसके बाद चार आपके पास वो लिखे हुए है क्या नाम है options और statement से वो बता है पहले बाद तो ये तो देख लें कि ये जो ratio V upon I ये किसके बढ़ाबर होता है तो ये बढ़ाबर होता है resistance की according to Ohm's law जब आप potential difference को divide करते है current से तो ये किसके बढ़ाबर होता है resistance किसका मतलब आपसे resistance के बारे में पूछा जा रहा है resistance is मतलब इस पूरे question का कहने का मतलब ये है कि resistance is अब पढ़ें क्या लिखा हुए A में लिखा हुए is independent of temperature नहीं भाई resistance तो temperature बेडिपेंड करती है option number A गलत हो गिया B में लिखा हुए increases as the temperature rises ये सही है बिलकुल कि जो resistance होती है metallic wires की वो temperature के बढ़ने से increase होती है मतलब ये B option correct है increases as the temperature rises C में लिखा हुए decreases as the temperature rises गलत बात ये metallic wires की बात कर रहा है ये diodes की बात नहीं कर रहा D में लिखा हुए increases or decreases as temperature rises ये भी गलत हो गिया इसका मतलब A option correct है और वो कौन सा B यानि के resistance बढ़ती है temperature के बढ़ने से next question next question में लिखा हुए the resistance of a wire is R if the length of the wire is doubled by stretching याद करें मैं आपको शुरू के questions में एक बात बताईती कि जब भी वो आपको wire को stretch करके बढ़ाने को कहेगा तो हमार पास resistance का और length का एक ही relation होगा और वो relation क्या होता है क्या होता है बताया था में आपको शुरू में resistance is directly proportional to L square बस ये मतलब आपको वो जब भी कहेगा कि हम wire को stretch करके बढ़ा कर रहे हैं और बढ़ा करने में उसको कह सकता है कि double भी कर सकते हैं three times भी हो सकती है four times भी हो सकती है तो जितने time भी length बढ़ रहे हैं आप सिर्फ इसका square कर दें resistance हमेशा उतनी time increase होगी तो क्या कह रहा है the length of the wire is doubled by stretching तो अगर double हो रहा है तो double का square कर दो तो double का मतलब two होता है तो two का square क्या हो जाएगा four times यानि कि resistance will increase four times तो इसका correct option हो जाएगा वो क्या हो जाएगा four r यानि कि resistance four times बढ़ जाएगी तो इसका correct option क्या लिखा हो है option number B यानि कि four r is correct next question की तरफ चलता है यह रहे हमारे पास next two questions इसमें जो first question है उसमें क्या लिखा हो है कि the resistivity of a wire depends on its A में लिखा हो है length गलत resistivity length पर depend नहीं करती B में लिखा हो है area of cross section ये भी गलत resistivity area पर भी depend नहीं करती C में लिखा हो है shape ये भी गलत इस पर भी depend नहीं करती resistivity depends upon the nature of the material material पर depend करती है है तो इसका मतलब इस फर्स वाले कोश्टन का जो क्रेक्ट ऑप्शन ने वो क्या है material डी ऑप्शन इस करेक्ट दूसरे कोश्टन में लिखाव है the elect sorry the conductivity of a superconductor is लेकिन अच्छा conductivity का पूछ रहा है पहले आपको यह पता हो कि what is या what are superconductors superconductors क्या होते हैं या एसे substances जो electric current को कोई resistance ओफर ना करते हो ऐसे substances को हम superconductors कहते हैं मतलब substances which offer no resistance to the flow of electric current are called superconductors ठीक है अच्छा अब resistance ना हो अगर पहले एक conductivity का पूछ रहा है न एक बाजान में रखिएगा conductivity जो होती है यह reciprocal होती है रेजिस्टवीटी की यह बात होते हैं रेजिस्टिवीटी और conductivity आपस में एक दुस्चे की क्या है रेजिस्टिवीटी अगर रेजिस्टेंस जीरो होना तो याद रखीएगा, resistivity भी क्या होती है? 0 होती है, और superconductors होते ही वो हैं, जो electric current को कोई resistance ओफर ना करें, resistance 0 होती है superconductors की, तो resistivity भी 0, अब अगर इसकी value 0 है, तो मैं यहाँ पर क्या put करूँगा? 0 put करूँगा, anything divided by 0, यह किसके बराबर हो जाता है? infinite, इसका मतलब conductivity, conductivity will become infinite for superconductors, यानि कि superconductors की जो conductivity होती है, वो कितनी होती है? infinite, इसका मतलब इसका जो आपको correct option नजर आ रहा होगा, मुझे देखने थे, infinite, यानि कि option number A is correct, चलते हैं next questions की तरफ, यह रहे हैं हमारा पास next two questions, इसमें first question में क्या लिखा हुआ है? कि two resistors of resistances R1 and R2 having R1 is greater than R2, यानि कि जो first resistance है, वो second वाली से जाता है, are connected in parallel, यानि कि दोनों की दोनों resistances आपस में parallel connected हैं, ठीक है? for equivalent resistance R, the correct statement is, अच्छा अब मेरी बात गौर्ट से सुनिएगा, वो यह कि हमापस resistances की दो किसम की combination होती है, एक होती है series combination और एक होती है parallel, इसमें जिकर है parallel combination का, पहले वाले question में याद रखीगा, parallel combination में जो equivalent resistance होती है, वो combination वाले हर resistance से हमेशा कम आती है equivalent resistance तमाम resistances से सबसे छोटी होती है, सबसे कम आती है मतलब यह कि इस वाले question में अगर 2 है ना R1, R2 तो याद रखीगा जो equivalent resistance है यानि कि R वो R1 से भी small होगी और यही equivalent जो है वो R2 से भी small होगी यानि कि parallel combination में equivalent resistance हमेशा सारी resistances से सबसे कम होती है अब इस first वाले question में हर वो option गलत होगा सुनिएगा गोर से हर वो option गलत होगा जिसमें यह greater वाला sign R की तरफ हो यानि कि equivalent resistance की तरफ अगर यह greater वाला sign भले ऐसे हो या वो भले ऐसे हो ऐसे करके अगर यह greater वाला sign R की तरफ है इसका मतलब वो statement गलत है क्योंकि parallel combination में capital R यानि कि equivalent resistance कभी भी किसी से भी बड़ी नहीं हो सकती इसकी value जादा नहीं हो सकती चलो चेक करते है चेक करते है बई देखें first वाले option में first में R is greater than यह दो कोई वाली condition लिकी वी greater than इसका मतलब यह गलत है ऐसा नहीं हो सकता parallel combination में ना तो कभी ऐसा होगा और ना कभी ऐसा होगा गलत होगा statement second में देखें क्या लिखा हुआ है R1 is less than R लेकिन R is less than R यानि के R चेक करो R जो है वो R1 से greater है गलत हो गया लिखा है ना second वाले statement में क्या लिका हुआ है R1 is less than R गलत हो गया equivalent किसी भी resistance से जादा नहीं हो सकती, C की तरफ सलते हैं, C में लिखा हुआ है कि R is greater than R2, देखो C वाले option में क्या लिखा हुआ है, ऐसे लिखा हुआ है, आगे छोड़ दो, R जो है वो R2 से greater है, ये भी घलत हो गया, ऐसा होई नहीं सकता, सिर्फ एक वाहिद आपको D option नजर आ रहा है, मुझ greater than नजर नहीं आ रहा होगा, parallel combination में हमेशा R की value less होती है, कम होती है, इसका मतलब इस पहले वाले question का जो correct option है, वो क्या हो जाएगा, option number D is correct, ठीक है, next question की तरफ चलते हैं, अच्छा, next question की तरफ चलने के लिए, मैं पहले question को read कर लेता हूँ, देखे question में क्या लिखा हुआ है, अब wire of resistance R, एक wire है, जिसकी resistance R है, is divided in 10 equal parts, मतलब एक complete wire थी, उसकी length L है, उसको छोड़े छोड़े parts में divide किया, और कितने, 10 parts में, और सारे के सारे equal है, पहले resistance थी R, अब वो डिवाइड कर दिय गया, 10 equal parts में, और उसके बाद क्या हुआ, these parts are connected in parallel, हर एक मुझ छोटा-छोटा पार्ट है, उन सब को parallel combination में connect कर दिया गया, और आब आप से पूछ रहा है, equivalent resistance of such combination will be, सुनिएगा मेरी बाग, इसको कैसे solve करेंगे, सबसे बहली बाग, यह देखें, एक wire था, यह रहा wire, इस पूरे wire की resistance थी R, यहां से लेकर यहां तक, यह पूरे wire की resistance थी R, और कब, जब इस wire की length थी L, यहां से लेकर यहां तक इसकी length थी, कहा जा रहा है, इस पूरी wire को आपने 10 equal parts में divide किया, यह देखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, नौ, और यह 10, 10 equal parts में, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, इसको आड़ा दो, 10 equal parts में आपने divide कर दिया, जब अगर पूरे की length L थी, मतलब यह आ गया न, यह, ऐसे गर के, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ठीक है, पूरी की length कितनी थी, 10, सॉरी, L, आपने इनको 10 equal parts में divide किया, तो अब length क्या हो जाएगी, इसकी भी L upon 10 हो जाएगी, इसकी भी L upon 10 हो जाएगी, इसकी भी L upon 10 हो जाएगी, इसका मतलब इन तमाम की अब length क्या हो गई, L by 10, L by 10, ऐसा है ना, और अगर length को decrease करते हैं, तो resistance भी decrease होती है, अगर मैं length को half कर दू, तो resistance भी half हो जाएगी, अगर मैं length को 4 times कम कर दू, तो resistance भी ऐसे हो जाएगी, अब देखें, length को कम करने से, क्योंकि length L by 10 हो गई, तो हर part की जो resistance होगी, वो भी क्या हो जाएगी, R by 10, इसकी भी कितनी होगी, R by 10, इसकी भी कितनी होगी वह क्या हो चुकी होगी आर अपॉन टैन और अपॉन टैन ऐसा है अच्छा अब क्या बोल रहा है इसको डिवाइट करके एक दो तीन चार दस हिस्थों में डिवाइट करके इन तमाम कोड पैरलल कॉंबिनेशन में लगा दिया गया अब बताओ जब यह तमाम वायर्ज पैरलल कॉंबिनेशन में होंगे तो इस पूरे पैरलल कॉंबिनेशन की इक्विवेलेंट रिजिस्टन्स कितनी होगी अब सुने मेरी बात सीरीज कॉंबिनेशन में हम करते हैं ऐसा पैरलल कॉंबिनेशन में हम करते हैं ऐसा लेकिन कब फॉर इक्विवेलेंट रिजिस्ट से और सारी की वैलियू सेमों सब की वैलियू अगर सेम हो तो यह कंडिशन अपलाय करेगा वर्ना मत करिएगा क्योंकि हमें कहा रहा है कहा ना पहले और था प्र सब का डिवाइड कर दिया तो सबकी रिजिस्टेंस कितनी होगी और आपॉंट अरपॉंट टैन अरपॉंट और parallel combination के लिए हम direct ये वाली trick apply करते हैं मतलब ये tricks हैं जल्दी solve करने के लिए अब क्योंकि इस वाले question में parallel combination की बात कर रहा है तो देखो, सब की r की value कितनी आ रही है यहाँ पर आप value put करेंगे resistance की तो resistance की सब की values कितनी है r upon 10, r upon 10 तो यहाँ पर आपने एक दफार of r upon 10 put करना है तो देखें, मैं यहाँ पर put करता हूँ r over 10 और divide करो n से और n का मतलब जितने भी resistors हो तो यहाँ पर कितने, कितने parts में divide किया 10 equal parts में divide किया तो n का मतलब number तो यहाँ पर आजाएगा divided by 10 लाइक दिस, ठीक है यह वाला series के लिए अगर इन तमाम wires को series में लगाया जाता तो आप n को r से multiply करते यानि के 10 को multiply करते r upon 10 से तो देखें, दुवारा r बन जाता दुवारा r बन जाता ठीक है, लेकि फिलाल क्योंकि parallel combination की बात कर रहा है तो इस तक रहते है 10 multiply करेगा 10 से तो यह हो जाएगा 100 यानि के r upon 100 और भाई अगर मैं 1 को 100 से divide कर दूँ या r को 100 से divide कर दूँ तो answer क्या हैगा 0.01 ऐसा है ना तो जो equivalent resistance है वो क्या बनेगी 1 upon 100 का मतलब क्या हो जाएगा 0.01 और 7 में क्या है r यह हमारा answer है इस second वाले question का answer क्या हो जाएगा 0.01 R तो याद रखिए का अगर आप किसी भी length को divide करेंगे ना तो length के divide होने से पहले resistance भी divide हो जाती है resistance भी कम हो जाती है और अगर जादा resistors है और सबकी value same हो तो याद रखिए का फिर या तो आप series के लिए यह वाला formula यूज करेंगे और parallel combination के लिए यह वाला formula यूज करेंगे और आप क्यूंकि grouping यानि के combinations के MCQs आ गए है तो यह formula हम बार बार use करते जाएंगे इसको node कर लें जो मैंने आपको solve करवाया है फिर आगे चलता है यह रहे है हमारे पास next three questions इसमें जो first question है इसमें क्या लिखा हुए कि there are eight equal resistances R आठ resistors हैं जिनकी सब की values R है आगे क्या लिखा हुए two are connected in parallel जिसमें से दो को parallel में connect किया such four groups are connected in series the total resistance of the system will be मतलब यह कह रहा है कि आठ resistors हैं और उन आठ मेंसे दो को parallel बनाया और ऐसे चार combinations को series में लगा दिया गिया मैं आपको बना के दिखाता हूँ यह देखें इस question का मतलब कुछ इस तरीके से यह आगिया मापस एक resistor यह दो हो गए इसके बाद एक और combination like this जो मैं boxes टाइप बना रहा हूँ यह समझ जाएगा यह resistors है ठीक है और यह आगिया last combination यह आगे मापस combination यह इस combination की बाद कर रहा है question के अंदर कह रहा है कि 8 है देखो 2, 4, 6, 8 8 resistors हैं सबकी values र, र हैं यह भी र, यह भी र, यह भी र, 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 और, र, र, ठीक है जिसमें से 2 को parallel लगाया parallel combination और ऐसी 4 combinations को series में लगा दिया गया यह question आपसे कह रहा था अब आपको इस पूरे system की total resistance find करनी है तो भई, यहां से start करते हैं पहले तो यह दोको इन दोनों resistance का जो parallel हैं इन दोनों का पहले find करते हैं कि parallel combination क्या आता है तो मैंने आपको बताया हुआ है कि parallel combination हो और अगर same resistors हो equal resistors हो तो आप क्या करें resistor की value को n से divide कर दें resistance की value को n से divide कर दें तो भई, resistance की values दोनों की क्या है r और r तो मैं r को divide कर दूँगा किस से कितने है total 2 तो 2 से divide कर दूँगा तो यह बन गया r upon 2 equivalent resistance यह जो r upon 2 आईए ना यह final answer नहीं है यह सिर्फ इन दोनों का आया है parallel combination का अब अगर इन दोनों का r upon 2 आया है तो इसका भी r upon 2 आयेगा इन दोनों का भी r upon 2 आयेगा और इन दोनों का भी r upon 2 आयेगा अब आप note करें कि एक, दो, तीन, चार चार दफ़ा कौन है r upon 2 और यह जो चार r upon 2 है अब यह कौनसी सीरीज में sorry, कौनसी combination में यह सारे सीरीज combination के अंदर है तो पहले आपने हर दो का दो, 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 दो हर इन दो का पहले आपने parallel combination find किया तो पता चला कि अगर इन दोनों का r upon 2 आया है तो इनका भी r upon 2 आयागा इसका भी r upon 2 और इसका भी r upon 2 फिर यह चारो r upon 2 कौनसी combination में सीरीज combination में और मैं आपको बता चुका हूँ कि अगर सीरीज combination हो तो आपने r को multiply करना होता है n से अगर equal resistance है तो इसकी भी r upon 2 r upon 2 r upon 2 r upon 2 सारे equal है न तो equal हो और सीरीज हो तो आप क्या करते है सिर्फ r की value को multiply कर दें total जितने हो तो कितने हैं 4 है तो भई सब की values कितनी है सब की values है r upon 2 यह आगिया r upon 2 multiply भई total हैं कितने सीरीज combination में यह आगिया 4 तो 2 ones are 2 2 twos are 4 2 को multiply कर दें r के साथ तो हमारा जो total resistance आ रही है वो कितने आ रही है 2 r यह हमारा correct option है 2 r तो check कर लेते हैं हमारा कौन सा option में यह option लिखा हुए आप जब तक इसका screenshot लिलो हाँ भी first question का जो correct option आपको नजर आ रहा होगा that is b यह यह हमारा correct option है b 2 r इसको नोड कर ले next की तरफ चलता है अच्छा भी next question में क्या कह रहा है कि three resistances each of one ohm अब तीन resistors है तीनों की values one one ohm है r connected in parallel बहुँ वाली बात आगे parallel है और सब की values one one है तो हम क्या करेंगे r upon n और अगर series में होती ही तो r multiplied by n यह बात आप जहन में रखेंगें लेकिन कब जब equal हो तो अच्छा such connection is again connected with two upon three ohm resistors in series the resistance the resultant resistance इसको रप करते हैं बना के दिखाता हूँ देखें भई next question में जो लिखावा है वो कह रहा है कि हमारे पास तीन resistors हैं जो के parallel combination में है यह आगिया पहला यह आगिया दूसरा और यह आगिया तीसरा तीन resistors हैं और यह तीनों आपस में parallel में और सबकी values one one है इसकी भी one ohm इसकी भी one ohm और इसकी भी one ohm इसको सीरीज में लगाया गया एक और रेजिस्टर के साथ और उस रेजिस्टर की वैल्यू आपको गिवन है और वो कितनी है लेट मी चेक वो आपको गिवन है 2 अपॉन 3 ओम यह आगया 2 अपॉन 3 ओम ठीके अब आपने इस पूरे सिस्टम की टोटल रेजिस्टर्स फाइंड करनी है पहले क्या बोला तीन वन ओम के रेजिस्टर्स है पारलल कॉमिनेशन में यह तीन आ गए फिर इस कॉमिनेशन को एक और रेजिस्टर्स के साथ जिसकी वैल्यू टू अपॉन 3 है उसके साथ सीरीज में लगाया गया पहले, तो भैस सबसे पहले तो हम इसको फाइंड करेंगे इसको फाइंड करने के लिए एक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का फार्मला क्या अगर पैरलल हो और सारे एकूल हो क्या करते हैं, आर को दिवाइट करते हैं 1 upon 3. अब ये 1 upon 3 वाला resistor सीरीज में लगावा है किसके साथ? 2 upon 3 वाले के साथ. और अगर सीरीज कॉंबिनेशन हो तो हम क्या करते हैं? डारेक्ट प्लस करते हैं. तो भई, अब हम सीरीज कॉंबिनेशन को करने जा रहे हैं. इस वाले का टोटल कितना आया? 1 upon 3 तो 1 upon 3 वाले को हम plus करेंगे इस series combination में इस वाले के साथ तो plus करतें इसकी value कितनी है 2 upon 3 LCM लेंगे हाँ बई, LCM कितना आएगा LCM आजाएगा 3 बाकि 1 plus 2 जाएगा उपर 1 plus 2 तो 1 plus 2 का मतलब 3 तो यह बन जाएगा 3 over 3 और final answer हमारा क्या आजाएगा final answer हमारा पास आजाएगा 1 1 home चेक कर लें, यह चेक कर लें मैं भी देख लेता हूँ कौन से option के अंदर यह आपको correct नजर आ रहा होगा तो हमारा second वाले question का correct option आ रहा है C 1 home तीन registers parallel में थे सबकी 1-1 values थी एक के साथ series में था पहले इन तीनों का find किया तो 1 upon 3 answer आया, फिर इस 1 upon 3 को series combination में इसके साथ दुनों को plus किया तो हमारा answer आ गिया 1 home इसको note कर लें जब तक मैं question number 3, यानि के third question को read कर रहा हूँ हाँ भी, note कर लिया होगा, ठीक है next question, इसमें लिखाव है the lowest resistance which can be obtained by connecting 10 resistors each of 1 upon 10 ohm total resistors कितने हैं, 10 और सबकी values कितनी हैं, 1 upon 10 और यह बोला है lowest lowest का मतलब resistance कम जब होती है जब आप resistors को parallel में combine करते हैं अगर यह बोलता highest जादा से जादा, तो series combination होती ऐसे पता चलता है lowest resistance का मतलब parallel combination highest resistance का मतलब series combination समझ रहें, अब यह तो पता से लिए parallel combination है, number कितने है total, 10, और सबकी values कितनी है 1 upon 10, बहुत असान है calculate कर लेंगे, और कौन से वाले formula से इसी वाले formula से calculate करेंगे मैं इसको रब नहीं कर रहा सिर्फ diagram हटा देता है और इसको रब कर देता है हाँ भी, question में कहा रहा है कि हमारे पास total 10 resistors है और सबकी values 1 upon 10 है सबकी values 1 upon 10 है, इसका मतलब R की जगा पे क्या जाएगा, 1 upon 10 divide कर दो, सब हैं कितने, total कितने resistors total 10 resistors है divide क्यों कर रहे हैं, क्योंकि parallel combination है, पता कैसे चला lowest resistors का उसने और lowest जब हासिल होती है, जब आप parallel combination में लगाते हैं, तो जनाब 10 से 10 से multiply करेगा, तो यह हो जायागा 10 tens आ, 100 और check कर लेते हैं, शायद हमारा यह answer मौजूद होगा, options के अंदर options के अंदर, 1 upon 10 sorry, 1 upon 100, C option is correct, आगे हमारा answer, 1 upon 100 ohms option number C में आपको यह नज़र आ रहा होगा equivalent resistance is 1 upon 100 ohms, तो इसका मतब यहाला formula बड़ा काम का है भई, इसको याद कर लो यह trick है, जल्दी करने की, अगर equal resistors हो, parallel में हो, तो formula यूज़ किया जाता है R upon N, और अगर equal resistors हो, series में हो, तो formula यूज़ किया जाएगा R multiply by N, ठीक है, node कर लें इसको, आगे चलता है यह रहा हमारा पास next question, और इस question में लिखा हुआ है कि 3 resistors, each of 2 ohms, are connected together in a triangular shape मतलब, 3 resistors हैं, उनको आपस में ऐसे connect किया किया, कि वो 3ों ने एक triangular shape बना ली अब क्या बुच रहा है, the resistance between any two vertices will be चलो उसको solve करते हैं, तीन हैं और तीनों की values जो हैं, वो 2 to ohms हैं मतलब आपसे कहना चाह रहा है कि कुछ इस तरीके से shape बनाई गई triangle या या triangle ठीक है, अच्छा, triangle के अंदर वो कह रहा है तो तीन रेजिस्टर दोना लेते हैं, एक रेजिस्टर ये रहा एक रेजिस्टर ये रहा और एक रेजिस्टर ये रहा और तीनों की values कितनी बता रहा है वो टू टू ओम्स बता रहा है ठीक है, यह भी टू ओम्स का, यह भी टू ओम्स का अब वो बोल रहा है कि resistance between any two vertices ये vertices हैं ठीक है इनके दर्मियान किसी भी दो के दर्मियान आपने total resistance बता लिए अब देखें यहाँ पर हमें कैसे पता सेले यार यह जो तीन resistors लगे में हैं यह कौन सी combination में लगे में तो याद रखेगा हमारे पास series और parallel combination को पहचानने का तरीका यह होता है कि अगर current के flow के पास एक ही रास्ता हो तो वो series combination होती है और अगर current flow कर रहा हो एक से ज़्यादा parts में तो वो parallel combination होती है तो इसको check करते है let's suppose यहाँ से current आ रहा है यहाँ से current आ रहा है आए जब वो इस point पर पहुचेगा तो यह divide होगा कि कुछ current जायागा इस तरफ और कुछ current जायागा इस तरफ इसका मतलब यह वाला resistor और यह वाला resistor यह वाला resistor यह दुनों आपस में parallel combination में है क्यूंकि जहाँ जिस point पर current डिवाइड होके फिर flow करताबा जाए वो resistors हमेशा parallel combination में होते हैं अब सुनें यह वाला current इसमें से enter होगा और इसको leave करके यही same current इस वाले में से जायागा मतलब यहाँ पर कई भी भी divide नहीं हो रहा इसका मतलब यह वाला और यह वाला आपस में कौन सी combination में series combination में तो सबसे पहले आप इन दोनों का series combination find कर लें यह भी two ohms यह भी two ohms series combination में हम क्या करते है direct plus करते हैं तो इस वाले का और इस वाले का direct plus करेंगे तो answer क्या जाएगा four ohms मतलब यह दोनों resistors series में है और series में है इन दोनों का total कितना आ रहा है four इसका मतलब यह diagram कुछ update होके यूँ बन जाएगी यह वही point आ गिया और इसके बाद यह हम आपस आ गया एक रेजिस्टर और यह आ गया हमार पस दूसर रेजिस्टर like this और यह ऐसे हो गया मतलब यह वही point है और यह वही point है यह दो बिहेव कर रहे है और इस सिंगल रेजिस्टर की वैल्यू कितने आ रही है यह आ गया four और यह already कितना वाला है यह two वाला है अब आप नोड करें दूनों कौन सी इसे कॉमिनेशन में आ गये और प्रफ यह वाला यूज करने के लिए एक की फोर और एक की टू है तो भाई let's suppose यह two और यह four two को multiply करेंगे four के साथ और नीचे दोनों का add करेंगे two plus four तो two fours are eight divided by two plus four six eight by six two fours are eight और two three's are six हमारा final answer आ गया four by three इस पूरे इस पूरे triangular shape का जो equivalent resistance आ रही है वो कितने आ रही है four upon three यह हमारा final answer है this is our answer four upon three let me check कि यह कौन से option में मौझूद है तो यह आपको नजर आ रहा है four upon three first option में four upon three ohms यह हमारा correct option है तो यह important question था भई यह बहुत दफ़ा repeat भी होआ है बहुत दफ़ा आता भी है कि triangular shape में आपको तीन resistance given होते हैं तो आपको इस पूरे triangle की equivalent find करनी होती है दो हमेशा series में होते हैं और उस series का तीसरा वाला जो होता है वो हमेशा parallel में होता है तो पहले series find करते हैं जो भी answer होता है पिर उसका parallel find करते हैं तो आपका final answer आता है note it down इसको note करें फिर आगे चलते हैं यह रहे हैं हमारे पास next two questions इसमें first question में आपको एक circuit given है हना और वो circuit यानि कि वो diagram में ना अल्रड़ी बनाई भी यह रही as it is बिल्कुल इसमें आप count करें तो 3, 3, 6 और 7 साथ resistors given हैं और आपको इस पूरे circuit की जो है वो equivalent resistance बतानी है तो भई solve करते हैं सबसे पहले तो आप note करें कि तमाम के जो resistances हैं वो RR हैं यह जो तीन है यह सीरीज में है यह जो तीन है यह भी सीरीज में है इन तीनों का series combination किसके पराबर आएगा 3R के क्योंकि आर प्लस आर प्लस R, series combination में direct plus करते हैं तो इन तीनों का कितना हैगा 3R और इन तीनों का भी कितना हैगा 3R जब आप इसको solve करेंगे पहली दफ़ा तो हमारा answer यह बनेगा कुछ यह बनेगा मतब इन तीनों को solve करेंगे तो answer आएगा 3R इन तीनों का equivalent निकालेंगे तब भी answer कितना आएगा 3R और यह कितना है यह R है अब जब यह दो parallel combination में मौझूद हैं 3R 3R वारा तो इसका जब आप equivalent find करना चाहेंगे तो देखो मैंने आपको बताया था parallel combination में equal हो तो आपने equal find करने के लिए क्या करते है R को divide करते है N से parallel combination में अगर दोनों equal हो तीनों equal हो दस के दस equal हो तो हम क्या करते है R divided by N तो मुझे बता है कि यहाँ पर R कितना है दोनों की values कितनी कितनी है 3R 3R तो यह देखें 3R divided by N total numbers कितने है parallel में 2 यह आगया 2 इसका मतलब इसका मतलब यह इन दोनों की जो total combination आई यह वो कितनी आई यह 3R upon 2 इसका मतलब यह अब जब करना हो तो हम direct plus करेंगे यानि के R plus 3R over 2 अच्छा direct plus करने का मतलब क्या हो जाएगा आपको इनका LCM लेना है तो LCM लेने का मतलब क्या हो जाएगा 2 आजाएगा LCM 2 multiply करेगा यह बनेगा 2R plus 2 से 2 cancel होगा LCM में तो उपर कौन है यह आजाएगा 3R अब 3R plus 2R कितने हो जाएगे यह जाएगा 5R और upon में कौन है 2 इसका मतलब हमारा जो final answer आगया वो कितना आगया 5R upon 2 चेक करें option में नजर आ रहा ही है मैं भी जैक करता हूँ हाँ भी हाँ बिल्कुल अजर आ रहा है और यह आपका correct option नजर आ रहा है आपको option number D में ठीक है ना so option number D is correct इसको note कर लें पहले आपने ये तीन सीरीज में ये तीन सीरीज में solve किया तो दो combination आ गई पर इन दुनों का solve किया तो इसका answer ही आया फिर finally इनका series find किया तो हमारा final answer आ गया 5R upon 2 अच्छा इसको रब करके मैं next question की तरफ सलता हूं next question में आपको कह रहा है कि दो equal sorry दो resistors है और उन दो resistors का combination कौन सा है parallel combination है लिखावा है next question में two resistors are joined in parallel whose resultant is 6 upon 8 इसका मतब इस वाले question में आपसे resultant नहीं पूछ रहा है या आपको given है resultant resistance given है 6 upon 8 पहले मैं आपको diagram के समझाता हूं कह रहा है कि हमारे पास दो resistors है यह रहा हमारे पास let's suppose एक और इसके साथ parallel combination में आ गया दूसरा ठीक है यह आ गए parallel combination वो कह रहा है कि इन दो resistors का जो equivalent resistance है वो आ रही है 6 upon 8 मतलब इन दोनों resistance या नहीं कि let's suppose इसको मैं कहा देता ह हूं R1 और इसको मैं कहा देता हूं R2 इन दोनों की जो equivalent आ रही है वो कितनी आ रही है 6 upon 8 ohms यह आपको given है अचा आप क्या कह रहा है कि one of the resistance wire is broken and the effective resistance becomes 2 ohms यह कह रहा है कि पहले इन दोनों की मिला कर जो total थी 6 upon 8 एक काम ऐसा हुआ कि एक वाले का wire break हो गया एक का wire break हो गया तो पता चला अब इसकी जो total आ रही है वो आ रही है 2 यानि कि वो total किसकी आ रही होगी वो इस वाले की आ रही होगी भाई दोनों का collectively answer कितना आ रहा था 6.8 जब दोनों combine थे दोनों काम कर रहे थे लेकिन कह रहा है कि एक का तार ब्रेक हुआ तो पता चला अब जो आ रही है न वो कितनी आ रही है 2 ohms तो वजाट से बात है 2 किसी एक ही होगी let's suppose r1 की value 2 आ गई तो आपसे बता है कि आप उसे गवो बताओ जो टूटा है न जो ब्रेक हुआ है उस वाले की resistance कितनी है यानि के r2 की value बताओ कितनी है तो जनाब आपसे कह रहा है कि दो resistors थे parallel में थे इन द इसका मतलब एक काम नहीं कर रहा तो एक ही है और वो जब काम कर रहा है उसकी resistance कितनी है 2 तो पुछ रहे बताओ जो टूटा है न उसकी resistance कितनी थी r2 calculate करना है parallel combination में formula क्या होता है 1 over r is equal to 1 over r1 plus 1 over r2 parallel combination का total find करने का formula यह होता है reciprocals के अंदर आपको r given है आपको r1 given है आपको r2 find करना है तो वह values put करते हैं 1 over r की value कितनी है 6 upon 8 यह हो जायागा 6 upon 8 is equal to r1 की value कितनी given है 2 plus 1 over r2 ठीक है अब मुझे अगर r2 find करना है तो जायर से बात है 1 upon 2 plus करना है तो माँ जाके minus करेगा दूसरी बात यह 6 upon 8 है तो यह 8 उपर जायागा 8 upon 6 तो देखें यहापर लिख रहा गिया और 1 upon 2 plus करना है आप आके minus करेगा तो minus 1 over 2 is equal to महाँ पर क्या बजगिया 1 upon r2 यह बजगिया 1 upon r2 अब आपने सिर्फ इनका LCM लेना है जब आम इन दोनों का LCM लेंगे तो क्या आजाएगा LCM 6 तो यह आगिया 6 LCM 6 से 6 cancel होगा उपर बचावा 8 minus 2 के double 6 का बाता है 3 तो 2 3 जा 6 उपर जा रहागा 3 और is equal to 1 upon r2 वहाँ पर as it is मौझूद है 8 में जे 3 जाएंगे 5 और 5 upon 6 यह बचेगा 5 over 6 is equal to 1 over r2 अकसर स्विंट्स क्या करते हैं जल्देली में समझते हैं कि आंसर आगिया और मज़ए के बाद मुझे लगता है यह option में मौझूद भी होगा 5 upon 6 इस किसम की direct option मौझूद होते हैं तो स्विंट्स क्या समझते हैं हमारा answer आगिया और नहीं भाई यह answer नहीं है आपको r2 find करना है तो r2 find करेंगे तो values flip करेंगे तो r2 की value यहां से क्या जाएगी 5 upon 6 ना क्या बन जाएगा 6 upon 5 actually this is our answer यह हमारा answer है और यह answer आपको मौझूद है नज़र आ रहा है option number C में इसको note कर लिएगा option number C में हमारा option नज़र आ रहा है समझ रहे हैं question कैसे गुमाया उसने इस वाले question में आपसे equivalent resistance नहीं पूछ रहा था आपको total resistance given थी आपसे कह रहा था कि अगर एक की इतनी है तो बताओ दूसरे वाले की कितनी होगी तो हमें पता चला parallel combination थी तो parallel combination के total वाले formula से start किया ये parallel combination का total resistance का formula है ये given था ये given था ये plus कर रहा है यहाँ पर आके minus कर रहा था फिर हमने simple एक छोटा सा solution किया है ठीक है next question की तरफ चलता है ये रहे हमारा पास next questions तीन questions आपको नज़र आ रहोंगे इसमें पहले question में लिखा हुआ है कि given three equal resistors, how many different combinations of all the three resistors can be made, कह रहा है कि तीन equal resistors अगर आपके पास हो तो आप इन तीन resistors से कितनी combinations बना सकते हैं, how many combinations can be made, तीन resistors से, तो देखें में मैं आपको count करवाता हूँ, हमारे पास अगर तीन resistors हो तो पहले तो हम सब के सब को series में join कर दें, तो यह हो जाएगी पहली combination, all the resistors are connected in series, पहली combination, फिर हमार पस दूसरी combination क्या हो सकती है, जितने भी resistors हो, सब को आप connect कर दें, parallel combination में, यह आगे हमार पस दूसरी combination, all the resistors are connected in parallel, तीसरी combination, तीसरी possibility, हमार पस दो resistors हो, उनको आप connect कर दें, series में, और तीसरी वाले को आप connect कर दें, parallel के अंदर, यह आगे हमार प आपस तीसरी possibility दो series में हो और एक parallel के अंदर हो चौती possibility दो resistors कोई भी आपस में parallel हो और इस combination को आप connect करने किसके अंदर series के अंदर यह आ गई fourth possibility इसके लावा कोई 5 भी possibility नहीं है तो याद रखिएगा अगर आपके पास कोई भी तीन resistors given हो तो उन तीन resistors को हम maximum कितने combinations में connect कर स सारे series में सारे parallel में दो series में एक parallel दो parallel और एक series में इसका मतलब इस वाले MCQs का first वाले question का जो correct option है वो क्या हो जाएगा four ठीक है next की तरफ चलते है next question में लिखा हुआ है याद रखिए का हमारे घरो में जो भी lighting होती है उसके लिए जो भी लेम्स यूज की जाते हैं वो आख से बूसर है कि कौन सी combination में connect किये जाते हैं याद रखिए का household घरों में lighting के लिए ये lens को connect किया जाता है parallel combination में parallel combination एक ऐसा combination होता है जिसमें किसी भी एक resistor का दूसरे से तालुक नहीं होता अगर एक काम करना बंद भी कर जाए ना खराब भी हो जाए तो बाकी दो बाकी remaining जितने भी हो वो operate कर रहे होते काम कर रहे होते हैं series combination में क्या होता है let's suppose ये बलबे ये बलबे ये बलबे series combination में अगर एक ने भी काम करना छोड़ा ये एक भी fuse हुआ तो वो सब पूरी combination को खराब कर देगा बाकियों को भी काम करने ने देगा तो याद रखिएगा घरों में lighting के लिए जो lens use किये जाते हैं वो कौनसी combination में कनेक किये जाते हैं parallel combination में ताकि अगर कोई भी एक खराब हो बाकि सारे operate करते रहें तो इसका जो connect option हो जाएगा वो क्या हो जाएगा parallel so lens used for household are connected in parallel next question की तरफ चलते हैं third यानि कि third question में क्या लिखा हुआ है the equivalent resistance of resistors connected in series is always series combination की बात कर रहा है series combination की बात कर रहा है series combination में जो equivalent resistance होती है वो हमेशा सबसे जादा होती है हमेशा सबसे जादा होती है least वाले सारे option गलत हो जाएंगे equal वाले सारे option गलत हो जाएंगे a option में क्या लिखा हुए equal to the mean mean नहीं होता भाई सबका sum होता है, mean नहीं निकालते है, mean के अंदर क्या होता है, पहले sum करते हैं, और total से rewrite कर देते हैं, नहीं, यह गलत हो गया, B में लिखावा है, less than, गलत हो गया, less तो होई नहीं सकता, series combination में जो equivalent आता है, वो हमेशा सबसे जादा होता है, C में क्या लिखावा है, in between the lowest, यह भी गलत, in between की कहानी नहीं है, series combination में जो equivalent आता है, वो हमेशा सबसे जादा होता है, जो सबसे बड़ा वाला होगा, उससे भी जादा, जो सबसे lowest होगा, उससे भी जादा, D option की तरफ देखें, क्या लिखावा है, equal to the sum of component resistors, this is correct one, series combination में, जितने भी components आते हैं, सब के sum के बराबर होता है, equivalent resistors, इसका मतलब, D option is correct, equal to the sum of component resistors, D option is correct, चलते हैं, next questions की तरफ, यह रहा है हमार पास next two questions, इसमें first question में क्या लिखा हुए, 10 wires, आगे bracket में condition से इसको छोड़ने वाले, 10 wires are connected in parallel, each has 1 ohm resistance, 10 हैं, और सब की values same है, 1, 1, 1, 1 करके, equivalent resistance आपने बतानी है, और मैं आपको पहले कितनी दफाँ बता चुका हूँ, कि आपके बास अगर parallel combination हो, और अगर कितने भी resistors हो, और आपसे equivalent equivalent पूछे, तो equivalent का formula A की होता है, और वो क्या, R को divide कर दो, total numbers से, सब की values वो कितनी बता रहा है, 1, 1 है, divide कर दो, total कितने बता रहा है, 10 हैं, तो answer क्या आजाएगा, 0.1 ohm, यह हमारा correct option है, इस वाले MCQs का, 0.1 ohm, और यह आपको नज़र आ रहा होगा, option number C में, 0.1 ohm is the answer, next, एक circuit given है, circuit बना लेते हैं, देखें, circuit क्या given है, आपको कहा जा रहा है कि, एक resistor यह रहा, और एक combination यह रही, लाइक दिस, ठीक है, अब मज़े की बात, इनकी values क्या given है, values सब की given है, 2, 2, 2, 2, यह भी 2 ohms का, यह भी 2 ohms का, यह भी 2 ohms का, और यह भी 2 ohms का, आपने circuit का total find करना है, तो इस total को find करने के लिए, सबसे पहले आपने इन दोनों का parallel combination find करना है, तो जब आप इन दोनों का parallel find करेंगे, तो parallel find करने के लिए formula क्या होता है, वही, r upon n, equal हो, parallel में हो तो कुछ में करो directly वाला formula यूज कर लो यह असान है कितनी दफ़ा बता दिया मैंने आपको ये भी 2, ये भी 2, parallel में है तो r upon n value सबके कितनी है 2, 2 है तो उपर भी 2 और total कितने है, 2 है तो 2 upon 2 कितना हो जाएगा, 1 ohm इन दोनों का जो answer आया वो कितना है, 1 ohm, यानि कि ये जो दोनों है, ये behave कर रहोंगे as a single और इस single का जो answer आ रहा है वो कितना आ रहा है, 1, अब ये जो तीनों है ये आपस में किसमे connect होगा है, series combination में series combination में direct plus करते है 2 plus 1 plus 2, दुबारा बता रहा हो 2 plus 1, इन दोनों को मिला के कितना आ रहा है, 1, तो 2 plus 1 plus 2, कितना answer आ जाएगा, 5 ohms, तो इसका मतलब जो total answer आ रहा है, वो कितना आ रहा है, 5 ohms, यानि कि जो second वाला question है, इसका correct option क्या आ रहा है, जनाब, इसका correct option आ रहा है, 5 ohms और ये आपको option number C में अज़र आ रहा होगा, इसको load कर ले, ये रहे हमापस next two questions, इसमें first question में लिखा हुआ है, the potential difference, PD मतलब potential difference across a resistance is 3 volts, potential difference given है, and current flows through it is 2 ampere, current given है, the power dissipation will be, power dissipation का question आया है, actually power dissipation हम calculate करते है, power dissipation का जो formula होता है, वो होता है, आप potential difference को multiply कर दे है, current के साथ, simple, as you like it, so potential difference की value आपको given थी, कितनी 3, और current की value आपको given है 2, दोनों को multiply कर दे है, answer आ जाएगा तो 3 multiply by 2, 3 twos है 6 watt यह हमारा answer आ गया, power dissipation के formula से, 6 watt is the correct option, और यह आपको option number C में नजर आ रहा है, next question में लिखा हुआ है, a 60 watt electric device power given है, 60 watt power given है, electric device is connected to a battery of 12 volts, potential difference given है find the current pass through it, यह वाला formula यूज़ करेंगे, यह वाला formula यूज़ करेंगे, second question के लिए इस वाले formula को arrange करेंगे, आप current के लिए I के लिए arrange करेंगे, तो V multiply कर रहा है P के साथ जाके divide करेगा, P upon V, आपको power given है कितनी 60, potential difference कितना given है 12, इन दोनों को divide करेंगे तो answer के आ जाएगा, 5 amperes तो second वाले question का, जो correct option आ रहा है, वो कितना आ रहा है 5 amperes, यानि कि option number B is correct, इसको note करेंगे, फिर आगे चलता है यह रहा है हमारे पास last two questions मतलब ही हमारे पास last questions ही है last के two questions, इसमें first question में लिखा हुए, a current of 3 amperes, current की value given है passes through a resistance of 5 ohm resistance की value given है, how much energy converts into heat in one second, how much energy is converted into heat, इसको मैं कहते हैं power dissipation का topic था, उसके बाद जो power dissipate होती है, वो appear होती है in the form of heat energy, so heat energy का जो formula होता है, calculate करने का वो होता है, एक तो V into I into T पहला formula, लेकिन given condition के मताबिक आप यह वाला formula use नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको potential difference की जगा resistance की value given है, तो जब आप V की जगा पे IR put करेंगे न, तो formula बनेगा I square R into T, तो heat energy का formula हम यह वाला यूज कर सकते हैं, इस वाली condition में, हाँ भी, current आपको कितना given है, 3 ampere, ऐसा यह न, एक तबा चेक कर ले तो हाँ, 3 ampere, तो 3 के उपर square करेंगे, तो यह 3 का square करेंगे, multiply करेंगे, resistance की value आपको given है, 5 ohms और time की value आपको given है, 1 second, यानि के 1, 5 आ गया, ठीक है, so 3, 3's are 9, 9 multiply by 5, और into 1, 1 तो अटा दो आप, तो हमारा जो correct option आगया, 5, 9, 45 joules, यह हमारा correct option है, और आपको यह correct option नजर आ रहा होगा, option number A में, ठीक है, next question, a current of 8 ampere passes through the 10 ohm resistance, current given है और resistance given है, how much voltage will it drop, ohms law, V is equal to IR, I को और R को multiply कर दें, I को और R को multiply कर दें, आप कहां सरा जाएगा और क्या करें, multiply करके, 8 को multiply करेंगे 10 से, तो 8 tens are 80, तो correct option क्या हो जाएगा, 80 volts, according to ohms law, V is equal, चलो लिख देते हैं, यह भी के मस्ता थोड़ी सकंतर, according to ohms law, V is equal to IR, आपको current कितना given है, 8, resistance कितनी given है, 10 ohms, तो 8 tens are 80 volts, ठीक है जनाब, यह आगिया, capital V, इसको note कर लें, तो उमीद करता हूँ कि इस chapter के, यानि के current electricity के, जितने भी हमने, हमने MCQs solve किये, समझे, explain किये मैंने आपको, यह आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे, कि अगर आपकी इन में मुश्किले रही होंगी, अगर आपको problems रही होंगी, इन MCQs में या इन जैसे MCQs में, तो आपको वो clear हो गए होंगे, उमीद मैं यह करता हूँ, और आप इस किसम के MCQs की practice करेगा, इनकी बहुत अच्छे से practice करके, इस जैसे मजीद जो MCQs होते हैं, उनको solve करेगा खुद से, ठीक है? तो current electricity के MCQs को finally आज हमने discuss कर लिया है, तो MCQs सीरीज का आज का हमारा था lecture number six, जो के complete हुआ जाता है, मिलते हैं इसी सीरीज के next video में, यानि के seventh lecture में, तब तक के लिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, बहुत सारी मेहनत करते रहें, practice करते रहें, पढ़ते रहें, और दुआ है मेरी कि आप लोग अपनी मेहनत में, अपने जो भी आपके aims हैं, उनमें कामियाब रहें, ठीक है? तो मिलते हैं next video में, thank you.